Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी का न्यू अपडेट के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो अपडेट है आपकी रहने वाली है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में। अगर आप किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और आपको फॉर्म में Signature Upload करने में दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, तो Signature कैसे अपलोड करेंगे आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट Signature Upload कर रहे हैं। Signature क्या हो रहा है, यहाँ पे अपलोड नहीं हो रहा है, या Signature जो होता है यहाँ पे कट जा रहा है। तो आपका ये जो प्रॉब्लम होता है इसको आपको कैसे सॉल्व करना है, साथ में आपको फोटोग्राफ एंड Signature को कैसे रिसाइज करना है घर बैठे और अपलोड कैसे करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे Signature Upload करने से पहले आपको इसका जो इंस्ट्रक्शन होता है वो आपको ध्यान से रीड करना होगा। इंस्ट्रक्शन में बोला गया है कि सबसे पहले आपका जो फोटो होता है यह आपका 10 केबी से 20 केबी के बीच में होना चाहिए, जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। डायमेंशन भी आपको दिया गया है, जो डायमेंशन यहाँ पे आपको बोला गया है यही डायमेंशन में आपका जो Signature होता है वो आपका होना चाहिए। अगर आप इस डायमेंशन में Signature Upload नहीं करते हैं तो आपका जो Signature होता है वो आपका अपलोड नहीं होगा। इसलिए आपको यही डायमेंशन क्या करना है, सेट करना है। कैसे सेट करना है वो भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको 4 नंबर में बोला गया है कि आपका जो Signature होता है वो आपका ब्लर नहीं होना चाहिए। अगर आपका Signature ब्लर हो जाता है तो आपको यहाँ पे आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। और आपका जो भी Signature होता है वो आपका यहाँ पे प्रॉपर अपलोड होना चाहिए। आपका जो Signature होता है वो आपका कटा नहीं रहना चाहिए। यही जो इंस्ट्रक्शन होता है वो आपको इसमें बोला गया है। अगर आप इसमें से किसी भी लाइन को फॉलो नहीं करते हैं तो आपका जो Signature होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है और आपको वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। अब चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं वीडियो को आपको सबसे पहले रिसाइज करके दिखाता हूँ, इसके बाद मैं अपलोड करके दिखाने वाला हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमको फोटोग्राफ को रिसाइज करने के लिए एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ने वाला है जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। अगर आप किसी अदर एप्लीकेशन का यूज़ करके रिसाइज करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे फ़ोटो रिसाइजर से इससे आप कैसे अपने उस फ़ोटो को Signature को रिसाइज करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले अगर आप इस वाले एप्लीकेशन से रिसाइज करना चाहते हैं मोबाइल फ़ोन से तो आप इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं बता रहा हूँ जो भी यहाँ पे आपका जो रिसाइज करने का जो तरीका होता है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। अगर आप लैपटॉप या पीसी से अगर आप रिसाइज कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, इसी विड्थ और हाइट में क्या करना है, आपको सेट कर लेना है और आपको रिसाइज कर लेना है।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं, तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे करना क्या है, सेलेक्ट करना है आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सिग्नेचर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपका जो भी सिग्नेचर होगा वही सिग्नेचर आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे डेमो मात्र के लिए यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो ये जो सिग्नेचर होता है ये मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो सिग्नेचर होता है वो कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, पर आपका जो सिग्नेचर होता है आपका यहाँ पे वाइट पेपर में क्या करना है, आपको ब्लू या ब्लैक इंक से आपको सिग्नेचर कर लेना है। यहाँ पे मैं डेमो मात्र के लिए बता रहा हूँ, तो आपको इसका जो इंस्ट्रक्शन होता है वही आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको फॉलो करना है। बाकी आपका जो सिग्नेचर होता है आपका कुछ इस टाइप से आपका जो वाइट होता है वो आपका होना चाहिए पेपर, और आपको ब्लू या ब्लैक इंक से आपको सिग्नेचर कर लेना है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको रिसाइज में क्लिक करना है। रिसाइज में क्लिक करने के बाद आप ऊपर के स्क्रॉल करेंगे। अगर आप इस वाले एप्लीकेशन से रिसाइज करना चाहते हैं तो रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आपको आ जाना है। इसके बाद आप यहाँ पे कस्टम में क्लिक करेंगे। कस्टम में आप जैसे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको करना क्या है, इस वाले बॉक्स में आपको 400 टाइप कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ 400 कुछ इस टाइप से। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इस वाले बॉक्स में 200 टाइप कर लेना है और आपको इस वाले बॉक्स में अनटिक करना है। और आपको केबी की बात करें तो यहाँ पे आपको 20 केबी में कन्वर्ट करना है। तो सिंपली आप यहाँ पे 20 टाइप कर देंगे कुछ इस टाइप से। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये आपका केबी में टिक होना चाहिए, ये आपका अनटिक होना चाहिए, यहाँ पे आपका 20 केबी होना चाहिए, यहाँ पे आपका 200 केबी में आपका यहाँ पे होना चाहिए और आपका यहाँ पे 400 केबी में हो, मतलब 400 यहाँ पे आपका विड्थ होता है वो आपका होना चाहिए। फिर से मैं आपको बता देता हूँ गाइस, यहाँ पे ये इसका विड्थ है, ये इसका हाइट है, ये इसका फाइल का साइज़ है। तो आपको इस प्रकार क्या करना है, तीनों को एक साथ यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। Then यहाँ पे आपको ओके का बटन देखने को मिलेगा। सिंपल आप यहाँ पे ओके में क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपका सिग्नेचर जो आपने रिसाइज किया है, इस वाले सिग्नेचर को आपको सेव कर लेना है अपना गैलरी में। तो सिंपली आप यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में टच करेंगे, इसके बाद अपलोड में क्लिक कर देना है। अपलोड में आप जैसे क्लिक करेंगे आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका अपलोड हो जाएगा आपका गैलरी में। अब चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे सिग्नेचर जो यहाँ पे मैंने रिसाइज करके दिखाया है, इसको अपलोड करके भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सिग्नेचर और फोटोग्राफ अपलोड सेक्शन में आ चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं सिग्नेचर को अपलोड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर में यहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं उस वाले सिग्नेचर को सेलेक्ट करूंगा जो सिग्नेचर यहाँ पे मैंने रिसाइज किया है। तो सिंपली ये जो सिग्नेचर होता है ये मैंने रिसाइज किया है, सिंपली इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे सिग्नेचर को सेलेक्ट करूँगा, इसके बाद हमारा जो सिग्नेचर होता है कुछ इस टाइप से देख सकते हैं सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। तो आपको भी करना क्या है, कुछ इसी टाइप से आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपको अपलोड कर लेना है। तो इस प्रकार जानकारी है दोस्तों। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी पसंद आया होगा। फोटोग्राफ आपको लाइव कैसे अपलोड करना है इसका वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है। अगर आपको लाइव फोटो अपलोड करने में दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप उस वाले वीडियो को वॉच करके अपना जो फ़ोटो होता है वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार जानकारी है दोस्तों। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। किसी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे।